राष्ट्रपती चुनाओ को लेकर बड़ी खबर सामने आई आज दोपर तीन बजे चुनाओ आयोग प्रेस कॉनफरेंस करेगा इस दोरान राष्ट्रपती चुनाओ की तारीक का एलान किया जाएगा सविधान के अनुच्छेथ 62 का संदर्प देते हुए राष्ट्रपती राष्ट्रपती शुलाई को समाप्त हो रहा है और अगले राष्ट्रपती के निर्वाचन के लिए चुनाओ उससे पहले संपन होना चाहिए राश्रपती चुनाओं में संसत के दोनों सदनों के सदस्यों के अलावा सभी राज्य की विधान सभाओं के निर्वाचित सदस्य, राश्री राजधानिक शेत्र, दिल्ली और संगशासित प्रदेश, पुड्डु चेरी की विधान सभाओं के सदस्य वोट डाल सकते हैं राज्य सभा लोकसभा ये विधान सभाओं के मनोनित सदस्यों को राश्रपती चुनाओं में मतदान करने का अधिकार नहीं है ऐसे ही राज्यों के विधान परिष्टतों के सदस्यों को भी राश्रपती चुनाओं में हिस्सा लेने का अधिकार नहीं है गौर तलब है कि 2017 में राश्रपती चुनाओ के लिए मतदान 17 जुलाई को हुआ था और मतगणना 20 जुलाई को हुई थी